नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। कल बाजार में कहां एक्शन होने वाला है, कहां एक्शन होगा, आपको कहां नजर रखनी है, इसी के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज बाजार में जो कुछ हुआ, मैं ज्यादा ओपन मार्केट में एक्टिव नहीं था, बट जितनी चीजें मैंने नोटिस करी, रिजल्ट सीजन चल रहा है तो रिजल्ट से रिलेटेड ही थी। लेकिन FII Dii का डेटा इंटरेस्टिंग था आज। FII Dii का डेटा इंटरेस्टिंग इसलिए था क्योंकि DIIs ने बिकवाली करी है। मैं आपको बताना चाहता हूं, कभी DIIs बेचते हैं, कभी FIIs, ये वन साइडेड फ्लो चल ही नहीं रहा है। नॉर्मल मार्केट्स में मैं आपको बता दूं, अब आप लाइफ लॉन्ग जब भी रहोगे बाजार में टिकोगे, आप नोटिस करोगे कि वन साइडेड बाजार चलता है। कैसे? FIIs बेचते रहते हैं, बेचते रहते हैं, बेचते रहते हैं और DIIs खरीदते रहते हैं, खरीदते रहते हैं, खरीदते रहते हैं। या फिर इसका अपोजिट कंडीशन होती है, DIIs बेचते रहते हैं, बेचते रहते हैं, बेचते रहते हैं और FIIs खरीदते रहते हैं, खरीदते रहते हैं। ये ऑब्वियस है, पता है क्यों? क्योंकि हम सभी का ना एक व्यू होता है, व्यू होता है बाजार ऊपर जाएगा। देखिए एज ए रिटेल इन्वेस्टर आपका हमारा हर दिन व्यू बदल जाता है। मैं फिर भी आपसे कहता हूं, कोशिश करता हूं कि आपका ना व्यू हर दिन बदल रहा है तो आप इन्वेस्टर नहीं ट्रेडर हो। लेकिन ये DIIs FIIs क्या है, ये इन्वेस्टर हैं एक तरीके से, ये निवेश करते हैं, स्टॉक के प्राइस में पैसा लगाते हैं और ये ऐसा नहीं आज लगाया तो कल बेच रहे हैं, नहीं जी, वो फ्यूचर्स का डेटा अलग होता है, उसकी मैं बात ही नहीं कर रहा। तो इनको पता है कि बाजार ऊपर जाएगा तो वो वन साइडेड ले रहे हैं और दूसरे बंदे को पता है बाजार नीचे जाना है, नहीं जाएगा ऊपर, तो वो वन साइडेड बेच रहा है। या फिर अगर मिक्स हो सकता है तो दोनों ले सकते हैं, बट दोनों लेंगे तो फिर बेचेगा कौन? ऑब्वियस है ना। रिटेल कैटेगरी में तो इतनी है नहीं दम कि वो बेचे और दोनों को खरीदवा दे। अपने पास इतना फंड कहाँ है भाई, अपने पास इतने शेयर्स कहाँ है, तो आपस में सौदा चलता है उनका। यहां क्या हो रहा है, कभी FIIs लेता है, कभी DIIs। आज, आज देखो तो DIIs ने बेचा है और FIIs ने खरीदा है, कल का देखो तो DIIs ने खरीदा है, FIIs बेच रहे हैं, परसों का देखो ये है, उससे पहले देखो तो फिर उल्टा। तो इनका कॉन्सेप्ट नहीं समझ पा रहे हैं हम, ये करना क्या चाहते हैं, बाजार का व्यू क्या बन रहा है। मैं जितने भी इंटरव्यूज पढ़ता हूं उनमें पता है मेरे को क्या मिलता है, सिर्फ एक ही चीज मिलती है, बाजार हायर लेवल्स पे आ गया है, लेकिन मार्केट बहुत स्ट्रांग है, मोमेंटम में है, निवेशित रहना चाहिए, फ्लोज बहुत अच्छे हैं, पैसा बनेगा बाजार में, ये सही समय नहीं है निवेश करने का, ये आता है लास्ट लाइन। तो फिर सही समय नहीं है तो सब कुछ ऊपर क्यों कह रहे हो आप? मेरा सिंपल सा लॉजिक ये है कि एक पर्सन बाजार में निवेशित रहे लेकिन एक क्वांटिटी पैसा बचा के रखे, यानी सौ रुपये मैं सत्तर रुपये लगा के रखूंगा, और यही मैं आपके साथ राय देता हूं। फिलहाल मेरी कोई पोजीशन नहीं है और इसका मतलब नहीं है कि मैं बाजार में तेजी नहीं देख रहा हूं, वो इसलिए है, अभी से नहीं है, छह सात महीने से है, क्योंकि ड्यू टू पर्सनल रीजंस मैंने फंड विड्रॉ किया था, ये डिस्क्लेमर है, ठीक है जी। अभी मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहता हूं, मार्केट सुपर स्ट्रॉन्ग दिख रहा है आपको भी, मुझे भी, हम सबको। FII का फ्लो, रिजल्ट सीजन, यानी कि आज किसके नंबर्स आए, रिएक्शन कल कैसा हो सकता है, कल किसके नंबर्स आने वाले हैं, ये सारी चीजें आप सभी के साथ डिस्कस करते हैं। मैंने मार्केट पे एक व्यू बन रहा था जो मैंने शेयर करना अच्छा समझा, मैंने शेयर किया। अब मैं FII का डेटा बताता हूं सबसे पहले आपको, कैश मार्केट का। तो कैश मार्केट में आज FII में इंटरेस्टिंग डेटा निकल के आया, जहां FIIs 1085 करोड़ की बाइंग कर गए हैं और DIIs अराउंड 820 करोड़ की सेलिंग करके चले गए हैं। वहीं बात करें अगर खबरों के दम पर रिजल्ट सीजन, तो रिजल्ट्स में एंजल वन के नंबर आए हैं, जहां कंपनी ने थर्ड इंटर्म डिविडेंड दिया है बारह रुपए सत्तर पैसे का।
कंपनी ने रिजल्ट्स की बात की जाए तो रिजल्ट्स मेरे को कुछ खास दिख नहीं रहे हैं, क्वार्टर ऑन क्वार्टर खराब ही लग रहे हैं। कंपनी ने 304 करोड़ के मुनाफे के सामने 260 करोड़ का मुनाफा पेश करा है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जंप है 228 करोड़ के सामने 260 करोड़ की। रेवेन्यू देखेंगे तो सिमिलर ही, थोड़ा सा ऊपर आया quarter on quarter but almost similar है and year on year base पे जंप है। मेरे को नहीं लगता बाजार कुछ ज्यादा खास पॉजिटिव लेने वाला है, इसे नॉर्मल रिएक्शन आएगा। जियो फाइनेंशियल सबका इंपॉर्टेंट स्टॉक था जिसका क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे खराब नंबर आते हुए दिखे हैं। लेट्स सी स्टॉक कैसा रिएक्ट करता है। मेरा व्यू सिंपल है, इस भाव पे ना बेचना है ना खरीदना है। ऑलरेडी निवेशित तो निवेशित रहिए और नहीं हो तो अभी वेट कीजिए, लेने का भाव भी सही नहीं है ये। आगे बात करूं फेड फिना के नंबर्स आते हुए देखें आप सभी को जो ओपन मार्केट में आ गए थे तो उस पर डिस्कशन करना बेकार है। केशोराम इंडस्ट्रीज की बात की जाए तो इसके नंबर्स देखूं मैं अगर तो लॉस में ये कंपनी बट लॉस थोड़ा कम होता हुआ दिखा है और वाई ओ वाई बेसिस पे बढ़ता हुआ दिखा है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर कम, तो ये बाजार में मे बी पॉजिटिव हो सकता है क्योंकि मार्जिन इंप्रूव हुए हैं। तो ये आपके लिए एक छोटा सा डेटा था मेरी तरफ से। आगे बढ़ जाते हैं रिजल्ट्स की तरफ डायरेक्टली कि कल कौन-कौन सी कंपनियां रिजल्ट्स पेश करने वाली हैं। तो आज आपकी 15 जनवरी निकल गई। कल सबसे बड़ा नाम आता है HDFC bank का, जो कि मेरे को उम्मीद है पोस्ट मार्केट आएंगे, यानी बाजार बंद होने के बाद। ICICI Lombard, L and T technology important number है, मिड कैप IT की शुरुआत करेगा, देखते हैं कैसे आते हैं, पोस्ट मार्केट ही आएंगे इसके भी। Federal Bank, Bank of Maharashtra, ICICI Securities, Himadri Special, Network 18, Newgen Software, TV 18 Broadcast, CE Info System यानी कि मैप माई इंडिया, गैलेंट इस्पात, हैथवे केबल, ये कुछ बड़े नाम हैं जो कल आपको अपने नंबर्स पेश करते हुए दिखेंगी कंपनियां, तो इन पे भी नजर बना के रखनी है। खबरों के दम पर भी कुछ स्टॉक्स एक्शन में है, like Med Plus, BLS International Services, Vedanta, Adani Enterprises. तो मैं पहले आपको अदानी एंटरप्राइज एंड वेदांता की बात करता हूं, जियो फाइनेंशियल सर्विसेज की तरफ से कुछ अनाउंसमेंट आई है वो भी शेयर करता हूं। अदानी एंटरप्राइज की बात करें तो company, sorry, Adani Group says Dharavi resident to get 350 square feet flats after redevelopment. तो जो धारावी के लोग हैं उन्हें 350 स्क्वायर फीट का फ्लैट मिलेगा रीडेवलपमेंट के बाद में। जियो फाइनेंशियल की तरफ से खबर है, company plans to launch leasing business under Jio Information Aggregator Services. Company see a large opportunity in the secured lending space. Company secured lending space में बड़ी अपॉर्चुनिटी देख रही है और वहां पे कामकाज करने वाली है। सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड दो तरीके के लोन होते हैं जो मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं। शॉर्ट में बता दूं, अनसिक्योर्ड यानी कि बैंक एक बंदे की जॉब सैलरी देखकर पैसा दे रही है, कुछ सिक्योरिटी नहीं है, कल को जॉब छूट सकती है, ये अनसिक्योर्ड में आता है। सिक्योर यानी कि मैं गोल्ड दे रहा हूं मन्नापुरम को या मुथूट फाइनेंस को, उसके बदले पैसे ले रहा हूं, तो भैया मेरा गोल्ड चला गया वहां पे, तो वो सिक्योर हो गया, क्योंकि अगर मैं पैसे नहीं लौटाऊंगा वो कंपनी सोना बेच के पैसा बना लेगी। समझ गए आप बात को? ये होते हैं दो तरीके के, तो इन्हें सिक्योर्ड में दिखती है और सिक्योर्ड लोन ज्यादा अच्छे होते हैं। वेदांता की तरफ से खबर है, company V R F to Citigroup Axis trustee sign amended deed, amended trust deed signed after constant solution, solicitation, amended trust deed become effective from January 11। Let's see कैसा रिएक्शन आता है इसका, इस पे मैं ज्यादा कमेंट अभी नहीं करना चाहूंगा आप सभी के साथ। तो अभी के लिए सिर्फ इतना ही था मेरी तरफ से, बाकी कल मिलते हैं ओपन मार्केट में फ्रेश व्यू के साथ और फ्रेश मार्केट के साथ। होप आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.